असलाम अलेकुम कैसे हैं आप सब लोग उमीद करती हूँ आप सब लोग ठीक हों के खेरियसी होंगे आज मैं आपको एक न्यू रेसीपी सिखाऊंगी चोके जबरदस्त है बहुत ज़्यादा डिलिशियस है आज मैं आपको तिका शवारमा बनाना सिखाऊंगी बाकी तमाम में तो आप लोगों ने ट्राइ की होंगे लेकिन ये शवारमा बिल्कु यूनीक है तो उसके लिए सबसे पहले मैंने चिकन ले ली बोननेस और इसको जो है मैंने ऐसे काट दिया है जैसे के आप लोग देख रहे हैं स्लाइस टाइप मैंने इसको काट दिया है बहुत ही ज चीज़ें इसमें डालेंगे और इसमें डाल देंगे अद्रक लैसन का पेस्ट एक चमच के करीब इसमें अद्रक लैसन का पेस्ट डालेंगे अच्छी तरहां से इसको मिक्स करेंगे बहुत जबर्दस तरीके से आप लोगों ने इसको मिक्स करना है ऐसे तमाम मसाले को अच्छी तरह से आप लोगों ने चिकन पे लगा देना है और तक्रीबन आदे गंटे के लिए इसको रखते नहें मैरिनेट करके आदे गंटे के बाद पिर next step करेंगे तो मैं इसको अच्छी तरहां से लगा के अप-कवर करके इसको आदे गंटे के लिए रख रही हो तो आदे गंटा wait करती हैं तब तक मैं आप लोगों को next step बता देती हूं आप लोग देख सकते हैं पीटा प्रेट के लिए जो है मैने आठा गूंद लिया है इस में जो मैंने हाथ पे थोड़ा सा औय लगा लिया पीटा प्रेट का तरही का मैने आप लोगों को पिछली वीडियो में सिखा दिया था अगर आप लोगों को आटा गूंदा ना एपिट अप्रेट का तो आप मेरी वो वीडियो देख लें ठीक है मैंने सोचा कि इस वीडियो में टाइम जाया ना हो इसलिए मैंने पहले गूंद लिये हैं अब हम इस आटे के पेड़े बना देंगे और पेरों को भी हम ढखके थोड़ी देर रखतेंगे ताकि ये भी बहुत अच्छी तरह से फूल जाएं ठीक है अगर जितनी अच्छी तरह से ये फूलेंगे उतनी जबर्दस तरीके से हमारे ये तियारों का दूसरी तरफ आदा गंटा हो चुका है चिकन को मेरिनेट हुए अब एक पैन में मैंने आई दे दिया और इसमें हम लोग डाल देंगे चिकन अच्छी तरह से चमच को चला देंगे ये अपने ही पानी में पकचेगी दो मिनिट के बाद आप लोग देख सकते हैं चिकन ने अपना ही पानी छोड़ती है जैसा के आप लोगों के सामने है तो इसको ढखके तक्रीबन दस मिनिट के लिए पकाते हैं पिर नेक्स टेप करेंगे दस मिनिट हो चुके हैं माशाला से आप लोग देख सकते हैं हमारी जो चिकन है चिकन तिका वो बिल्कु तियार हो चुकी है एक नए अंदास में बहुत ही जबरदस और बहुत ही खुश्पूदार ये देखें अच्छी तरह से ये गल भी चुकी है अब हम इसको साइड पे कर लेंगे दूसरी तरफ आप लोग देख सकते हैं जो हम आप बढ़ fuckin देंगे है ए को एक पेड़े को हम बेलों इसको मैं इस को बढ़ देना है अच्छी तना से मैं आप हमारा गरम हो चुका कैया है इसमें थोड़ा सा मैंने ओल से गरीज कर दिया है अभ उस पेड़े को मैं इसमें डाल दिया है थोड़ी तेर इतल्य को पकने दे है अब इसकी साइड को ऐसे आप लोगों ने चेंज कर देना है जब तक कलर ना आए तब तक आप लोगों ने इसको पकाना है तो तमाम को मैं ऐसे पका कर पिर आप लोगो को दिखाती हूं । तमाम पीटब्रेड्ट हमारी त्यार हो चुकी है जैसे कि आप लोग देख रहे हैं कितना खुबी सूरत कलर आ चुका है इन के उपर ये देखे टीक है आप लोगों ने भी ऐसे तमाम पीटा ब्रेड घर में तियार कर देनी है ताके बजार से मंगवाने की आप लोगों को ज़रूरत ना पड़े अब हम शवार्मा तियार करेंगे उसके लिए सबसे पहले एक मैंने पीटा ब्रेड ले दी और इसमें हम लोग डालेंगे शवार्मा सॉस जो मैंने आप लोगों को पहले बनाना सिखा दिया था ऐसे आप लोगों ने शवार्मा सॉस पहले इस पे लगानी है बहुत जबरदस तरीके से इसके बाद रेड सॉस ठीक है रेड छेवार्मा सॉस ये लगाएंगे ये भी मैंने आप रोगों को बनाना सिखा देती अगर आप रोगों को दुबारा इसमें से कोई भी मसला हो तो आप मुझे कमेंट में पोच सकते हैं वैसे मैं इसका लिंक भी दे दूँगी इसके इलावा इसमें हम बन को भी डाल देंगे ऐसे और शिम्दा मिर्च डाल देंगे और अगर आप लोगों को कोई वेज़िटेवल पसंद हो तो आप भी इसमें डाल सकते हैं लेकिन मैं शिम्ला मिर्च और बन को भी सिर्फ एट करूंगे इसके बाद जो हम लोगों ने चिकन त्यार की थी तिक्का चिकन ठीक है वो इसमें ऐसे डाल देंगे बहुत ही ज्यादा खुश्बूदार हमारी ये चिकन त्यार हुई है आप यकीन माने ऐसे हम लोगों ने इस के उपर ऐसे डाल देना है फिर हम लोगों ने इस पे शवार्मा सॉस डाल नहीं है उपर से ऐसे बहुत ही जबरदस तरीके से आप लोगों ने इस पे ऐसे डालते जाना है और फिर दुबारा से इस पे थोड़ी सी और वेज़िटीबल्स डालेंगे और इसको ऐसे आप लो फाइनल लुक की तरफ जैसा कि आप लोग देख रहे हैं तमाम शवार में मैंने त्यार कर दी हैं बहुत ही जबरदस तरीके से फाइनल लुक आ चुकी है आप लोगों के सामने आप लोगों ने जरूर ट्राय करने और मुझे अपना फीड़बेक जरूर देना है कि आप इजाज़त, आला हाफीज